Hello friends, welcome to Masoom study. आज हम इस video में discuss करने वाले हैं SSC GD 2021 OFFICIAL NOTIFICATION। तो इस video में हम SSC GD में क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, एज कितना होना चाहिए, एज रिलैक्सेशन कितना होना चाहिए, हाइट कितना माँगता है, या पीईटी टेस्ट में क्या क्या कैटेगरी है, क्या क्या चाहिए, तो उस सारे टॉपिक के बारे में इस video में discuss करने वाले हैं। तो आपके लिए बम्पर बम्पर भर्ती है SSC GD 2021। और फॉर्म स्टार्ट कब से है? इक्कीस पच्चीस मार्च से, और 25 मार्च से आगे तक चलेगा डेट। और एग्ज़ाम डेट 2 अगस्त से 25 अगस्त ऐसा कुछ है, लेकिन स्टार्ट 2 अगस्त से हो जाएगा। ये बहुत बड़ा वैकेंसी है और बहुत काफ़ी नंबर ऑफ पोस्ट बहुत ज़्यादा है। तो आप इन आप सभी कैंडिडेट इस वैकेंसी को ज़रूर भरें। चलिए देखते हैं आगे। ठीक, हम्म। तो पहले हम लोग बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी क्या है? और eligible eligible and interested candidate can apply. ये अप्लाई कब से कर सकते हैं आप? 25 मार्च से 10 मई तक। तो आपको काफ़ी समय दिया गया है, कब से? 25 मार्च, फिर अप्रैल, फिर मई, 10 मई। तो आपको अच्छा खासा समय दिया गया है ताकि आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकें। आपको ये डेट टाइम पता चल गया, आप याद रखिएगा इस डेट से ये फॉर्म भरना ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट देखते हैं, हम्म, कैंडिडेट एज, इसमें एज की बात की गई है। एज कहाँ से कितना से कितना होना चाहिए? 18 से 23, 18 से 23 साल के कैंडिडेट ही इस इस वैकेंसी को भर सकते हैं, इस फॉर्म को भर सकते हैं, 18 से 23। पर इसमें कुछ रिलैक्सेशन भी मिला हुआ है, उसके बारे में आगे बात करेंगे हम लोग। एग्जाम और एग्ज़ाम शेड्यूल आप देख सकते हैं 2 अगस्त से 25 अगस्त। तो आपका फॉर्म भरा जाएगा 25 मार्च से 10 मई तक, आप ये याद रखिएगा। और एग्ज़ाम कब होगा? 2 अगस्त से 25 अगस्त तक। ठीक है, हम लोग एज के बारे में डिस्कस करेंगे। पहले क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। क्वालिफिकेशन क्या चाहिए आपको? बस मैट्रिक का ही सर्टिफिकेट चाहिए, मैट्रिक पास होने चाहिए आप। अगर आप मैट्रिक पास है तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हैं। ठीक है दोस्तों। हाँ, एज रिलैक्सेशन के बारे में, जो आप एज लिमिट के बारे में, एज तो है ही 18 से 23, पर इसमें रिलैक्सेशन क्या मिलता है? रिलैक्सेशन मिलता है कैटेगरी वाले स्टूडेंट को, कैटेगरी जैसे कि ओबीसी, एससी और जनरल। तो उसके लिए क्या क्या चाहिए? हाइट, एज रिलैक्सेशन, ये एज रिलैक्सेशन, और सॉरी दोस्तों, हाँ ये है। तो एज रिलैक्सेशन क्या क्या है? एज रिलैक्सेशन ये है एज, तो 18 से 23 तो मांग ही रहा है, लेकिन अगर आप एससी या एसटी हैं तो आप इसको, आपको इसमें पाँच साल और रिलैक्सेशन मिलेगा। मतलब कि अब अट्ठारह साल से इसमें अगर पाँच जोड़ देते तो अट्ठाईस साल के हैं तो इस बीच में अगर आपका एज है तो आप आराम से ये फॉर्म भर सकते हैं। और ओबीसी की बात करें तो ओबीसी का भी यही है कैटेगरी, वो अठारह से तेईस, पर उसमें तीन साल से रिलैक्सेशन मिला है। मतलब कि अगर अट्ठारह से आप छब्बीस साल के बीच में हैं तो आप ये SSC GD 2021 का फॉर्म भरने के काबिल हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब ये याद रखिएगा। मैंने क्या बोला, एस सी एस टी को पाँच साल रिलैक्सेशन मिलता है और ओबीसी को तीन साल। ठीक है, और सबसे बेसी लोगों को कन्फ्यूज़न होता है हाइट। 2018 के वैकेंसी में जो वैकेंसी आया हुआ था SSC GD का, उसमें आ, मेरा भी सिलेक्शन हुआ था, पर मैं किसमें छट गया था, हाइट में। मैं आपको वो सर्टिफिकेट भी दिखाऊंगा, बाकायदा वो लोग लिख कर देते हैं कि आप किस कारणवश, ताकि आप आगे ब्लेम भी कर सके, ब्लेम बोल सकते हो, आप उसको क्लेम भी कर सकें विभाग में जाकर कि देखिए मेरा हाइट ठीक है फिर भी छांटा गया है, तो आपको लिख कर दिया जाता है। मैं आपको वो दिखाऊंगा। तो कितना चाहिए मेल के लिए एक सत्तर और फीमेल के लिए एक वन फिफ्टी सेवन। और इसमें भी कुछ रिलैक्सेशन मिलता है कब, जब एस टी के होंगे तो आपको वन सिक्सटी टू चाहिए पॉइंट फाइव और फीमेल के लिए वन फिफ्टी, कौन एस टी कैटेगरी के लिए। ठीक है, और बाकी आप मान के चलिए कि मैक्सिमम के लिए S C O B C general सत्तर और मेल के लिए और फीमेल के लिए वन फिफ्टी सेवन। ये कब क्या है, हाइट। ठीक है, अपने आप क्वालिफिकेशन समझ गए, पीईटी में क्या होता है वो समझ गए। हाँ, पीईटी आपको हाई, और ये एग्ज़ाम पास करने के बाद आपको ये पीईटी का कॉल लेटर आएगा। आप जाइएगा वहाँ फिजिकल टेस्ट देने के लिए, तो आपको पहले क्या, पहले हाइट नापता है। अगर आप हाइट में छट गए तो आपको दौड़ने भी नहीं दिया जाएगा। तो ऐसा नहीं कि अब आपका हाइट है तभी आप इस चीज़ का प्रैक्टिस करें, दौड़ का या एग्ज़ाम का। तो दौड़ के कैसा है, दौड़ है कि मेल के लिए पाँच किलोमीटर दौड़ना है चौबीस मिनट में। ये दौड़ बन सकता है, मतलब ऐसा नहीं कि बहुत टफ है, पर आपको महीना, दो महीना, तीन महीना प्रयास करना पड़ेगा। आप ये और अच्छे मेहनत से आप आराम से चौबीस मिनट में पाँच किलोमीटर दौड़ पाइएगा। और महिला के लिए क्या है, one point six kilometre in eight and half minute, मतलब कि सोलह सौ आपको मीटर दौड़ना है महिला लोग को, कितना में, साढ़े आठ मिनट में। ये तो बहुत आराम है, है ना। और सब आप जानते होंगे छः मिनट, छः मिनट में हम लोग को सोलह सौ दौड़ना पड़ता है, बिहार कांस्टेबल या कोई भी कांस्टेबल लेवल का जॉब। यहाँ तो बहुत आराम है कि सोलह सौ मीटर आपको साढ़े आठ मिनट में दौड़ना पड़ रहा है। और किसके लिए, मेल फीमेल के लिए, मेल के लिए है पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में। ठीक है, इतना ही है।
ठीक है दोस्तों, तो इतना सारा आपका इन्फॉर्मेशन था। मैंने इस वीडियो में आपको सारा क्वालिफिकेशन, एज रिलैक्सेशन या पीईटी में हाइट कितना चाहिए, कितना दौड़ चाहिए, सारा बता दिया। कब से फॉर्म स्टार्ट होगा, फॉर्म स्टार्ट और एग्ज़ाम कब होगा आपका, ये सारा चीज़ मैंने एक वीडियो में डिस्कस कर लिया। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो please subscribe this channel. Thank you.